नमस्कार आप देख रहे हैं हुंकार 24-7 मैं हूँ आपके साथ हनी सैगल हुंकार मीडिया अलग-अलग चीजों की बार-बार कवरेज करता रहता है चाहे वो कोई भी एरिया हो आज मेरे साथ मेरे चैनल पर मौजूद है इतने यादा बदरपूर में मुद्दे उड़ते जा रहे है प्रशासन की बार-बार लापरवाई दिख रही है लेकिन प्रशासन इस पर कुछ ध्यान नहीं दे रहा राकेश कोली जी के बारे मैं आपको बता दूँ ये एक बहुती बड़े सीए भी है और समास सेविक भी है इनका खुद का एक NGO सलता है पहले में इनसे बदरपूर की विदान सभा में जो प्रॉब्लम होती जा रही है जिनके कारण जनता काफी आदा परिशान है उन पर बात करूँगा सबसे पहले तुम्हें बरेजा सदन मार्केट बेलफेर एससेशेशन का प्रेसिजेंट हो जिसको में रेप्रेजेंट कर रहा हूं और मैं रोड की बहुत सारी समस्या है आहे देन रहती है चाहे ट्रैफिक की हो चाहे जल वराओ की हो और या ट्रैफिक की सब्सक्राइबगर कर काफी या डाबने बढ़ती जा रही है जिनकी दादां की gratis आप बिना लासन्सके चलते हैं कोई लासन्स नहीं होता सब्रेफिक प inflam प्रकाशानी बढ़ती जा रहें जिससे जनता काफी डाब ठाशान आप प्रेजिडेंट हैं मार्केट के क्या आप कभी वहां गए हैं या आपको नहीं लगता कि प्रशासन की कमी है आई दिन देखता रहता हूं और वहां पर अगर सिर्फ सिर्फ देखा जाए तो हमारे पुलिस की ही लाफरवाइस को बोलेंगे क्योंकि हमारे यहां चेत्री विदायक ने कई बार कोशिस की वैरिकेट भी लगाए और कई तरह के कोशिस की उन्होंने लेकिन हमारे यहां जो पुलिस है ट्रैफिक पुलिस खास तोर से वह विवस्ता ठीक नहीं कर पा रही जिसके चलते आवेड आपके आटो वाले हैं या और भी ट्रैफिक विवस्त ही जांब होती है जिसके चनते हैं आए जयम रहता है बहुत सारी कंप्लैंस होती है ग्रमस से होती है Demi कोई सुलीशन नहीं नहीं होता है बाध कंप्लैंन होती है पुलिस आती है तो यह मेरा अंसरो दूर बोस्तों पाजयों बॉट की कोस्तां से प्रफिक पशितार हो दूसरा हमारा मुद्दा है बदर पूर बॉरडर पे थाने के बदर पूर बॉरडर पे मैटरो इस्टिसन के पास पानी का बहुत पानी पानी रहता है बदर से एंडर पास जितना भी करते हैं पूरा रोट पानी पानी रहता है जिससे की जो बच्चे मेट्रो से अंडर पास जितना भी करते हैं सारे उस पानी से होके निकलते हैं सरक्या आपने राम सिंग निता जी को कभी ये रिक्वेस्ट लेटर डाला है बचे लोग के परशान है कभी राम निता जी के पास आप गए हैंस मुद्डे को लेकर राम निता जी के पास जाने का मैंने कभी सोचा नहीं क्योंकि राम सीन निता जी की नर्सरी है या किसी और की है कभी सोचा नहीं मैंने क्योंकि वो बिधायक भी नहीं है और यह बेसिकली नेशनल हाइवे थार्टी ऑफ इंडिया का मैटर है वो ही देखें राम सीन निता जी कैसे कोई प्रॉप सर एक प्रेजिडेंट होने के नात और बॉर्डर से लेके सर्ता बिहार के बीच में जो भी क्राइम्स होते हैं जो ट्रैफिक से रिलेटेड हैं जो हमारे दुकांदार भाईयों को जो अस्विदा होती है आए दिन जैसे कहीं हम लोग मार्के बदरपूर मार्केट में पार्किंग करते हैं वहां भी सभी लोग हैं सभी सहमे हुए डरे हुए कभी किसी भी वक्त सीलिंग हमारे यहां भी आ सकती जिससे कि हमारे दुकांदारों का ब्यापार चौपट होने का हर वक्त डर रहता है इसके अलावा जो ब्यापारी वर्ग है जी एस टी से परिसान था नोट बंदी से परिसान थाण अब सीमग से परिसान है इसका भी कोई कोई स्पाया दे चाहिए । को चे हमारे सेंटरल गौर्रमेंट के आधिकारी हों सही सा इसका निवाड़ हो जिससे कि व्यापारियों कि इसका रिलीफ मिले सर आप एक सिये हैं काफी यादा नाम आपका हम सुनते रहते हैं आए दिन यूजपेपर क्लिपिंग में राकेश कोली का नाम जरूर सुनाई दे सब्सक्राइब कर्पर क्या हैं क्या मोदी सरकार ने जो नोटबंदी का डिसीज़न लिया लिया तो ठीक था किन वह प्रॉपर तरीके से इंप्लीमेशन नहीं हुआ उसका सही तरीके से लागू नहीं कर पाए जिसके चलते लोगों को परिसानिया जादा हुई उसका कुछ रिजल्ट सामने नहीं आया जो आना चाहिए था वो सपने वही के वही रहेगे सपने प्रोपर रिजल्ट में नहीं तब्दिल हुए सर एक सरकार चलाती है स्वर्च वारत अभ्यान दूसरी सरकार चलाती है और डीवन तीसी सरकार सिर्फ कानून बनाने में रह जाती है क्या ये बदरपूर में जो दिख रहा है आरोप और प्रति आरोप की राजनिती और काफी समस्याएं कब तक चलती रहेंगी कि यह तो जी पार्ट औफ पॉलि quantity है हर भक्त रहा और रहे गा चाहे हम आद्मी पॉलिटिक्स तो आसे ही रहेगी इसका कोई वीस नहीं आ है इसको हम नहीं मांते हैं हम सिर्फ देखते हैं कि जो लोगों की परिसानी है जो ग्राव ग्रिवांसे से उनकर हो उनकी समस्यां का समाधान हो, समाधान पर ध्यान देते हैं बाकी फॉल्टिक्स कोई लियना दाने नहीं मैं पॉल्टिक्स बारे किसी से कुछ कहना चाहूंगा सर देश भर में अलग-अलग प्रकार के एंजियो चल रहे हैं कोई महिला सुरक्षा के उपर काम कर रहा है कोई बच्चों के उपर काम कर रहा है कोई हैंडिकैप लोग उपर काम कर रहा है आपका एक खुद बहुत बड़ा एंजियो है जो कि महिला सुरक्षा के उपर काफी यादा ध्यान दे रहा है महिलाओं के साथ आए दिन बत्तमीजी, आए दिन छेशाड, आए दिन गलत किस्से सुनने में लगे रहते हैं चाहे वो एलेक्ट्रोनिक मीडिया के माध्यम से हो या प्रिंट मीडिया के क्यों अभी तक हमारी सरकार ऐसा कोई ठोस कानू नहीं बना पारी के हमारी महिलाएं घर से निकलने से पहले दस बार आज सोचना पड़ता है उनको ना सोचना पड़े मेरा भी एक अपना NGO है जिसका नाम खुसबू NGO है जो ओल ओवर इंडिया में हमारे करीब 15 स्टेट में ब्रांच हैं जिसको मैं रेप्रेजेंट करता हूँ जिसका मैं हैड हूँ इसके अलाबा मैं NGO मैं यस आपकी सारी बहुत सारी समस्याइं आती रहते हैं टाइम टू टाइम जिसमें फिलाल जो हमारा मुद्दा चला एक दिल्ली महला आयोग की तरफ से जो हमारी प्रदेश की डीसी डवलू चीफ स्वातिमा लिमाल जी बहुत जबरजस्त मेहनत कर रही हैं आज के टाइम पर और उनका जो मुद्दा है दिल्ली में क्या ओल ओवर इंडिया में हिंदोस्तान के हर कौने में बच्चियों के साथ महलाओं के साथ आए दिन बलातकार हो रहे हैं जिसके लिए वो ही महनत कर रहे हैं इसके साथ सबी लोग सारी एंजियो हमारे जैसे बहुत सारी एंजियो ह सबी मेहनत कर रहे हैं यह चाहते हैं कि जो बलातकारी हैं जिनको सक्त से सक्त सजा मिले यह हमारी क्या DCW की भी एक रिक्वेस्ट है कि सक्त से सक्त इसकी कानून बने और जो बलातकारी है स्वाती मालेबाल जी महिला आयोक से उनका खुद का बयान है कि महिला सुरक्षा पर हम काफी अदा काम कर रहे हैं अभी टाइम लगेगा सर अगर ऐसे ही टाइम लगता रहा तो महिलाओं के साथ आए दिन यह गलत कांड बढ़ते रहेंगी उसका एक रीजन है दिल्ली में बेसिकली दिल्ली पुलिस क्राइम को कंट्रोल करने के लिए दिल्ली पुलिस है और दिल्ली पुलिस हमारे यहां सौर्ट है दिल्ली पुलिस का दलील है कि हमारे पास स्टाफ की कमी यह फैक्ट उनके पास स्टाफ नहीं है जिसके चलते क्राइम नहीं रोक भारे हैं क्राइम रोकने के लिए देखो हर किसी को अभेर होने की सकती जरूरत है हमारी NGO वही काम कर रही है गली में जाके महले में जाके जो महला हैं दवी कुछली या उनके साथ अन्याय हो रहा जो अपनी आबाज को सही जगे नहीं पहुचा पा रहे हैं सही प्लेटफॉर्म नहीं ले आ रहे हैं जिससे वो जागरूप हों अपनी बात को हमारे माध्यम से अपनी समस्या अभगत कराएं जिससे कि हम आगे उनकी समस्या का निवारण के लिए सम्मद्ध प्लेटफॉर्म पर उनको ले जाएं सर आपका NGO कितनी दारे तक सीमित है क्या वो नहर पार अल ओवर दिली में भी है और पर्टिकुलरी इंड़क्षन नहीं है पूरा दिली के साथ साथ पूरे हिंदोस्तान में पंदरे स्टेट हैं चैह हमारा दिली हो यूपी हो बिहार हो बंगाल हो पंजाब हो केरल हो और आपका उरीसा हो महराष्ट हो बहुत सारी राज्य हैं जिसमें हमारे डी काम कर रहे हैं और जिसमें क्या है सबसे बड़ी समस्य हमारे साथ है सौर्ट ऑफ फंड सौर्ट ऑफ फंड हमें किसी गौर्मेट ने हमें किसी भी तरह कोई मदद नहीं मिलती हम जो भी काम कर रहे हैं ऑन सोर्स से ही इसको चला रहे हैं जिसके चलते जो ह दो टमेले जैसे आवि हमें दिल्ली डी सी ड्व लूacha में बडिया है महला और तरस्ते मिलाये इसके से पहले हम हमें एकक नेशनल अविट अफ इंडिया ने दिया है चोटे मूटे प्रजक्पन देके किसी ने पचास जाद दिया, किसी ने 75,000 रुपए दिया, जिसके चलते हम इसको किसी तरीके से चला रहे हैं, आप सब लोगों के सायोग से इसको चला रहे हैं। सर, आपने पताया कि आपको अभी तक किसी भी गवर्मेंट से कोई भी सायोग नहीं मिला, बदरपूर छेतर में आपका NGO है, बदरपूर मार्किट के आप प्रेजिडेंट है, यहां के विधाय अक्षिरी नरायंदर शर्मा जी को इस बारे में नौलिज है या उनके दौरा पता है, बुलाया भी है हमने लास्ट लास्ट येर मैंने प्रोग्राम किया तो सुनी बुलाया था, उसके बाद हम लोग मिलने भी गए हैं, इसके अभी रिसेंटली हमारी टीम भी मिलने गई हैं, और उनको चिठियां बगारा भी देते रहते हैं, जो भी समस्या होती है, चैया मार्केट की हो, चैया एंग्यों की हो, चैया सोचल हो, चैया लीगली हो, सारी इंफॉर्मिशन हम टाइम टू टाइम देते रहते हैं, बिदाएक साब को, ठीक हैं, कैसी कोई दिक्कत ने कोई सिकायद नहीं ना गरबान से से, ठीक है, वो एक्सन भी लेते हैं, ध्या स्टार्ट्र एकाउंटेंट के एक सपना देखते हैं, कि स्टार्टिंग सेलरी 35-40,000 होगी, हम सीय का कोर्स कर लेंगे, लेकिन कई जगा ऐसी होती है, वो सीय का कोर्स करने के, बावजुद भी उनको एकदम से सैलरी इतनी स्टार्टिंग नहीं मिलती, इतना महंगा महंगा वो कोर्स करके अपने आपको आगे बढ़ाते हैं क्या कहीं टेक्नीकली दिक्कत आ रही है सीए की जॉब में मैं बैसिकलिए सीए प्रोफेशन में हूँ ठीक है ना और सीए का जॉब ऐसा नहीं है कि जॉब नहीं मिलते हैं एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है बहुत बड बड़ा सींपर सिए प्लसी होता ए marry बहुत कम निकलते हैं यह कोई सीएं उतने ही बनते हैं कोी कुछ नहीं है और इस ही एक बहुत टफ डिगिरी और कोई कोलेज कि यह जिए नहीं डिटा है और सीधा ये भारत का जो राष्टपती है राष्टपती के अंदर ही Chartered Accountant का देख रहे काता है वो ही अपने उसके अंदर में रहते हैं बाकी परधान मंतरी किसी भी मिनिस्टर का कोई सीज से लिंक नहीं होता है आप लोगों ने सुना राकेश कोली जी से सारी समस्यां बदरपुर की के बदरपुर में काफी यदा समस्या हैं जिससे लोग बहुत यदा परिशान हैं लेकिन उनको समधान करने के लिए राकेश कोली जी खुद और यहां के विधायक श्री नदायंदर शर्मा जी के साथ एक कित्र नेत्र में काम कर रहे हैं बहुती जल बदरपुर की विधान साबा की जन संक्या है इन समस्याओं से उनको दूरी मिल जाएगी और सबसे बड़ी साथ आजकल बत्तमीजी हो रही है रेप हो रहा है उनको रोखा जाए और सारी महिलाओं को जागरूक किया जाए जो की इनकी पूरी महिला टीम एंजियो की एक घर जाकर डोर टूर उनको जागरूक कर रही है आप लोगों से मैंने मुलाकात करवाय थी राकेश कोली जी से जो की खुश्बू नाम के एंजियो के चेर्मेन थे अपने फंड से अपने ही सोर्सिस से एंजियो चलाया जा रहा है राकेश कोली दियरे और यह इनकी पूरी टीम है पूरी यूबाओं की टीम है जिनके अंदर काफी जोश है काफी जुशा है कि लड़कियों के साथ ये गल सभी जानते कि आठ महीने की एक बच्ची के साथ जो रेप हुआ है ये क्या ये जायज है आठ महीने की बच्ची जैसे कुछ पता नहीं है जो अब इस दुनियों में आई भी नहीं और उसके साथ इस तरीके का घटिया हरकत जिसने भी गरी बता और यह चलता रहा है इसी त जाधू कर सकते हैं कि और लोग यह को शुच्छ कर सके हैं और स्ज़क्रों कि आने वाली जनेरिशन के लि谷 ने वाने चिहां हुझस। और महिलाओं के साथ जितना यादा अत्याचार हो रहा है जितनी यादा बत्तम इसी हो रही है और इस देश में जो अभी तक महिलाओं के साथ रेप होते जा रहे हैं उन पर कोई सक्त कानून नहीं बन रहा है चाहे वो महिला आयोक से हो या वो किसी भी सरकार से हो लेकिन सारी मा बेहने घर से निकलने से पहले दस बार उनको सोचना ना पड़े और वो फ्री ली और फ्रीडम वाली जिन्दगी जी सकें